इस वक्त हम वड़नगर में मौझूद है और वोटिंग से पहले की आखरी रात है कल सुबा वोटिंग होनी है वड़नगर में आखिरकार इस बार लोगों का रुजान क्या है क्योंकि पिछली बार यहां से वड़नगर से भाज़ा फार गई थे बड़ा एतियासिक बड़ा द क्ता मात करेंगे स्वड़ीट्य मिल फाइदा और फाइदा है क्या मुनफा है लोगों को यहां पर क्या चाद इखता है नाम होता क्या लाओ है क्या देख रहे हिधर इस बार गाऊं में क्या है किसका जोर लग रहा है बाजब का जोर लग रहा है अब जब केमरा नहीं किया था तो आप बोल रहे थे कि एक तो अच्छा बनेगी तो कैमरा नहीं किया था तो देखिए अभी एक भीया और थे कहा गए वो अभी निकल गए अभी जब हम बात कर रहे थे केमरा ओन नहीं किया था थोड़ा एसी बातचीत कर रहे थे कि कुछ भी ओ सकता है और साथ पर यहां गिर गया यह वह गया है यह कुछ रात में जो है में अलग चीज देख रहा हूं कैमरा ओन करने से पहले लोग कुछ और बोलते हैं कैमरा ओफ करते हैं या कैमरे पहले कुछ बात होती है और यह थे आप क्या देख रहे हैं चुनाओ में सुपर वोटिंग के लिए जाएंगे क्या देख रहे हैं चुनाओ बरभावर है एक तरफा है कि वन वे आएगा बीजेपी यह हरा क्यों दिया था पिछली बार इदर से यहां से जो आशाबें थे ना वो एजुकेटेड परसं थे फिर हो भी विजेपी में चले गए दे थे कीजे बिया पर वहा रहा दिया त् producciónौहां चाभी-कभी कंडिनेट का भी विरोध होता है और उसको टिकट मिलता तो उसके फिवर वे भी जाएगा ना शब को हिसाब सेичес हरों जाता है आपको किया लग रहा है बोल नहीं पाएंगे तो भाजब है क्या काम करते हैं खेती बाड़ी खेती बाड़ी करते हैं आप तो अच्छा-खासा बोलते हैं नहीं में जीप तुरी अच्छा देखिए मैं यही कह रहा था कि गाहों जो है बड़ा दिल्चस्प है अभी भाजसाब कह रहते हैं लेकिन आप चार-पांच बात अच्छा बाजब आएगा लेकिन दंदे का कोई रोजगार का करो इसके हिसाब से कोई फ्यक्टरी डालो पांचों इंचन काम करें इसा डालो पूरा तलाव बनाया 10,000 क्रोड राल दिया पानी में डाला है सब प्यासा कोई फ्यक्टरी डालो कोई असा उज्योग डालो तो अच्छा बाजब नेताओं को सोचना चाहिए कि क्यों जो है वो भाजबा की करें करी यहां पर हो रही है कि मोदी जी के गाउं में लोग रोजगार के लिए परिशान है और यहां पर रोजगार का कोई साधन नहीं है अच्छा क्या नाम हो आपका पठान इर्फान एहमद खान लंबा चुड़ा नाम है तो क्या देख रहे हैं चुनाव में अपी तो भाजबी आईगी वाजब आएगी क्यों भाजब आएगी पाजब की लाना पड़े नहीं तो यहां तो मोदी का गाउं है अच्छा मतलब कुछ क्या है और अभी एक जो रेल आई है वह अभी पाच्छा महीं नहीं बोल रहा है उसे पहले तो एकी रेल सुभा आती दिवा सुभा एक ही आती दिवा तब दूसरा और काम बताओ अभी काम चालू था ने इसके लिए उस पताल बनाया है लिए रोजगार का इधर कि दिना अर्वतन कहा है मिरा तौनование तो आड़ाव में काम चल जाता है यह उतला लेकिन क्या कुझत अच्छा नहीं चलता है उपक्रीवीवार स्लाथ सब्सक्राइब परिवार में पांच लोग कैसे लाता है ऐसे ही होता है जलता है इतने पर कम पैसे में तो जारूम आती ह और यह पूछना चाहरा हूं यह कह रहें कि 8000 रुपर केवल तन्खा है दूसरे भाइसाब करें रोजगार का कोई साधन नहीं है आपको भी नहीं है और फिर सरकार कोन आएगी तो बहुत भी तो सब्सक्राइब नहीं है काम नहीं है दंदा नहीं है यह मतलब आप चाहते हो भाजब आए यह मजबूरी कोई है नहीं कोई मजबूरी नहीं है इसके दवा पहला जो चूटनी हुई थी ना उस टाइम अगले टाइप कोंग्रे जीत के दिए लेकिन वह वापिस भाजब में चली गई ऐसे भी हमारे को तो ऐसा ही है कि अंगिरे स्कूल आने का कोई एर्थी नहीं है भॉक्सी चेंज हो जाता है वह आपको क्या लगता है वह अपने आप से से ले गए उनको बुला लिए गया आप लोगकुल देख में और अशें हैं कि गुजरात में प्रधान मंतरी नर्छ दर मोधी का गाउं और जो तमाम चेह पर आ रहोप लगता सरकार गिराने के बनाने के विधायin को खरीजने के इसाद्तों को खरीद आठ अजार रुपए में मोदी जी ने तो चाय बेची सही बात है अब चाय बेची बेची जाए तो पता हमको क्या से पता होगी है अच्छा यह यह तो बदा वातों करी सिंगे मोदी चाह विकता है बाद करते हैँ तो बड़े बजूढों को तो तो मोधी कि उमर के ऊंगे आपके घर में तो बड़े वाले बोलते हैं बड़े वाले तो बोलते हैं वट्डगर में कुछ काम दंदा नहीं है असल बात यह है कुछ नहीं है छोड़ो उसको चाहां तो साइड मेरी साइड में करो उसको पर छे अजार में मजूरी करते हम छे अजार रुपे में चे अजार रुपे में क्या करने गा चाहिए पद्ला आप लाईए अगर लाना है तो लिया ओ भाजपा को लेकिन काम तो करो आप बाजपा कह रहे थे क्या करें बीचारे लोग कितनी है इसार मैं तो प्राइवेट काम करता हूँ ठीक है और कभी भी गाडी लेकर में जाता हूँ तो और दूसरी बात यह है कि यहाँ पर जो रेल वेट ट्रेशन जो नामुमकीन चीज थी उसको मुमकीन कर दिया है जैसे कि यहां से वल्डार का ट्रेंड श्टार्ट किया जब तक अभी करिमन 15-20 दिन हुआ यहां पर रोजगार अभी बढ़ेगा नहीं मैं बात जानना चाह रहा हूं आप यहां पर रेल इस्टेशन जो है या रेल है वो नामुंकिन चीज है आज तक जो भी सालसद आए ना अब आप कहरे हो कि नामुंकिन चीज है और मोधी जी तो उस वक्त में चाहे बेचा करते थ करना पड़ता है नहीं तो आज ना मुम्किन कैसे हो कि रोजकार की कमी है लेकिन वह अपना पर भी डिपेंशन आप बात कुछी लाइन थी तो आज रोजगार का लिए दिक्कत हो रही है यह 680 रूपर कमा रहा है उसक्त में मोधी जी जो है वो कॉंग्रेस के टाइम पे उ पहले सर लाइसेंस का बहुत इंपर्टेट रहा है आपको खुछ भी दंदा है इनको दूर करने के लिए पने लिए अब करता हुँ अभी रष्टा चार भी है मैं मानता हूँ ठीक है ब्राष्टाचार है लेकिन क्या क्यों है जैसे कि मैं आया मैं आपको बोलूगा कि यह लोग पचास हुआ काम करो पब्लीक को ही करना पड़ेगा तो अगर कोई ब्राष्टाचार करता है तो आप कंप्लेंट दो क्यों नहीं तो चलिए यहां पर लोगों से बात की कंपी जरू दो